नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे के बीच चल रहे विवाद का आज पटापेक्ष हो जाएगा। इसके साथ यह भी साफ हो जाएगा कि राज्य में एकनाथ शिंदे सरकार बनी रहेगी या नहीं। विधानसभा स्पीकर rahul narwekar इस पर अपना फैसला सुनाएंगे। स्पीकर rahul narvekar ने शिवसेना विधायकों की अयोग्यता से जुड़े मामले में आज शाम अपना रुख स्पष्ट करने वाले हैं। स्पीकर के फैसले से राज्य में एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में चल रही है सरकार को लेकर चल रही अटकलें दूर हो जाएंगी। जानकारी मिली है कि स्पीकर ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। आज वे विधानसभा भवन में इसका खुलासा करते नजर आने वाले हैं। फैसला सुनाने से पहले विधानसभा स्पीकर rahul narvekar ने कहा कि नियमों के अनुसार ही फैसला सुनाया जाएगा। इसी बीच आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि फैसले में सभी के साथ न्याय होगा। यहाँ पर जानकार कहते हैं कि अगर फैसला शिवसेना के पक्ष में आता है तो एकनाथ शिंदे तथा उनके विधायकों को अयोग्य ठहराया जाता है तो महाराष्ट्र की वर्तमान सरकार गिर जाएगी। इसका असर लोकसभा चुनावों पर पड़ेगा, क्योंकि इसी साल लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं। हालांकि एकनाथ शिंदे गुट निश-, निश्चिंत है कि उनकी सरकार को कोई खतरा नहीं है। बता दें कि लगभग डेढ़ साल पहले शिवसेना में बगावत हुई थी और एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना के कुछ विधायक ने उद्धव ठाकरे के खिलाफ बिगुल फूंक दिया था। जून 2022 में एकनाथ शिंदे ने महाराष्ट्र सरकार का तख्ता पलट कर दिया था। शिंदे बीजेपी के समर्थन में राज्य के नए मुख्यमंत्री बनाए गए। शिंदे ने अपने समर्थकों के साथ दावा किया कि उनकी पार्टी ही असली शिवसेना है। इस पर उद्धव ठाकरे ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हुए बागी विधायकों को अयोग्य ठहराने के लिए एक याचिका दाखिल की थी। उद्धव ठाकरे की याचिका के बाद ही एकनाथ शिंदे ने ठाकरे गुट के विधायकों को अयोग्य ठहराने की याचिका दाखिल कर दी थी। कोर्ट ने सारा मामला विधानसभा स्पीकर के पाले में डाल दिया कि स्पीकर ही विधायकों की योग्यता अयोग्यता का फैसला करेंगे। इसी बीच आपको बता दें कि यहां पर इसके लिए पहले तो 31 दिसंबर की तारीख तय की गई थी, बाद में इसे बढ़ाकर 10 जनवरी का दिन मुकर्रर कर दिया गया था। अब यहाँ पर आज शाम 4 बजे ये साफ हो जाएगा कि महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की सरकार वापस आएगी या फिर एकनाथ शिंदे की सरकार यहाँ पर बनी रहेगी। इस रिपोर्ट पर आप क्या राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा और देखते रहिएगा SPN9news। धन्यवाद।